आप देख रहे हैं दखल न्यूर्ट प्रधान मंतिन नैन मोदी ने कहा देश के युवाओं को आराजकता से हैचिर आज का युवाओं जादपात से पूचा सोचता है हेमन सोरेन बने जारकंड के मुख्यमंति सोरेन के साथ तीन मंतियों ने भी ली शपत बियस्पी विधायक रामबाई ने किया CAA का समथन मायवती ने पार्टी से किया निलम्वित रामबाई ने माफी मागी गुपाल के मेर आलोक शर्मा के अभिनंदन समारों में हंगामा जम कर चले लादभू से और पेजावर मट के भ्रहुख स्वामी विश्वेश का निधान मुखार्टी और मुझी के आज़्धात के गुरू से स्वामी विश्वेश दिल नमस्कार मैंु सत्यम शर्मा आप देख रहे हैं दखल नियू जब खबरे विस्तार से साल के आखरी मन की बात में प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने कहा आज का युवा विवस्ता को पसंद कर रहा है आज की पीड़ी बेहत तेज तर्रार है ये पीड़ी कुछ नया और कुछ अलग करने की सोचती है देश के युवाओं को आरजकता और जातिवाद से चिर है आज के युवा जात पास से उंचा सोचता है ये युवा परिवारवाद और जातिवाद पसंद नहीं करते हैं प्रधानमंती नरेन मोदी ने दिसंबर 2019 में साल की आखरी मन की बात के जरिये देश को संबोदित किया और उन्होंने का 2019 की विदाई की पल हमारे सामने है अब हम ना सिर्फ नए साथ में परविश करेंगे बलकि नए दशक में परविश करेंगे इसमें देश की विकास को गती देने में वे लोग सक्री भूमिका निभाएंगे जिनका जन्म 21 सदी में हुआ है मोदी ने कारकरम के शुगात करते हुए लोगों को नए साल की बदाई दी पियमोदी ने कहा कि देश की युवाओं को अराजकता और जातिवास से चड़ है आज का युवा जातपास से उंचा सुचता है ये युवा परिवारवाद और जातिवास पसंद नहीं करते हैं पियम मोदी ने कहा कि आज का युवा विवस्था को पसंद करता है और जब भी कोई विवस्था तोड़ता है तो युवा मोबाइल निकाल कर उसका वीडियो बना लेता है जो वाइरल भी हो जाता है और बाद में गलत काम करने वाले को पश्तावा होता है प्रधानमंती देरिन मोदी ने कहा कि आज की पीड़ी बेहत तेश तर्रार है ये पीड़ी कुछ नया और कुछ अलग करने की सोचती है सौमी विवेका नंजी कहते थे कि युवावस्था की कीमत को न आखा जा सकता है ये जीवन का सबसे मुल्यवान कालखंड होता है आपका जीवन इस पर निर्भर करता है कि आप अपनी युवावस्था का उपयोग किस प्रकार करते हैं युवाओं के बारे में बात करते हुने उनका हाँ, युवावस्था की कीमत को न तो आंका जा सकता है और नहीं इसका वर्णन किया जा सकता है। यह जीवन का सबसे मुल्यवान कालखंड होता है। आपका भविश्य और आपका जीवन इस पन दिरफर करता है कि आप अपनी युवावस्था का उप्योग किस प्रकार करते हैं। विवेकानन जी के अनुसार युवावव है जो एनरजी और डाइनमिजम से भरा है और बडलाव की ताकत रखता है। प्रधानमंतरी मोदी ने कहा कि हम अलग-अलग कॉलिजों में, युनिवस्टीज में और स्कूल्स युवाव की विकास के लिए होगा बलकि युवाव के सामर्थ से देश का विकास करने वाला भी थाबित होगा। भारत को आधुनिक बनाने में युवापीडी की बहुत बड़ी गूमिका होने वाली है। मैंने 15 गश्ट को लाल के लिए से देशवासियों से कागरह किया और देशवासियों से लोकल सामान खरीदने का अगरह किया था। आज फिर से मेरा सुजाव है कि क्या हम इस्थानी स्थार पर बने उत्वादों को प्रोस्तान दे सकते हैं। क्या उन्हें अपनी खरिदारी में इस्थान दे सकते हैं। जारखंड मुक्ती मोर्चा के कारेकारी अध्यक्ष हेमन सोरेन ने राची में जारखंड के मुक्खमंती के रूप में शपत ले लिए। इसके साथ हेमन सोरेन राजी के ग्यारवे मुक्खमंती बन चुके हैं। सोरेन के शपत समारों में राहुल गांधी, डीम के अध्यक स्टालिन पश्चिम बंगाल की सीयन मम्ता बेनर जी भी शामिल हुई है। मैं हेमन सोरें सत्य निष्ठा से परतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के समिधान के परती सची सिर्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की परभूता एवन खंटता अक्षुन रखूंगा। मैं जार्खन के मुख्मंत्री के रूप में अपने करतेवियों का सरधा पुरुवक और सुध अंतह करण से निर्वाहन करूंगा। तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या दोयस के बिना सभी परकार के लोगों के परती समिधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा। इसके अलाबा डीम के नेता, एम के स्टालिन, जे एम एम नेता और हेमन सोरेन के पिता, शिबू सोरेन, पूर्व, केंद्री मन्ती, आरपियन सिंग मौझूद रहे। इसके अलाबा एमन सोरेन भी राजिकी सत्तर समाल चुके हैं। पियम मोधी ने उन से गुरू पूरीमा के मौके पर आखरी मुलाकात का जिक्र करते हुए निधन पर शोग जता है। बीजेपी नेता उमा भारती और पियम नरेन मोधी जैसे नेताओं के आध्यात में गुरू पेजावर स्वामी विश्वेश तीर्त महराच का निधन हो गया। पेजावर स्वामी विश्वेश तीर्त के निधन पर प्रदान मंतरी नरेन मोधी ने ट्विट कर लिखा है कि अरूपी पेजावर मटके श्री विश्वेश तीर्त स्वामी उन लाखों के दिल और दिमाग में हमेशा रहेंगे जो उने अपना माल दर्शक मानते हैं। वे सेवा और आध्यात्म के पुरुदा थे वे एक नियाए परक और दयाभाव रखने वाला समाज बनाने के लिए निरंतर कार्शील रहे ओम शानती। 20 दिसंबर को सांस लेने में तकलीफ होने के बाद स्वामी जी को अस्पताल में भरती करवाया गया था। शनिवार को उनकी तबियत ज्यादा बिगड़ गड़ गई थी। रहविवार सुभई पूर्व केंद्री मंत्री और बीजेपी की दिगज नेता उमा भारती उनका हाल चाल जानने उड़ू पी पहुंची थी। पीजावर स्वामी के पार्थे शरीर को अजरा काडू मात्मा गांदी मैदान में लोगों के अंतिम दर्शन के लिए रखा गया। उसके बाद शाम को स्वामी विश्वेश तीज का अंतिम संसकार किया गया। दमो जिले के पतहरिया से बस्पा विधायक रामबाई परिहार को CAA का समर्थन और प्रधान मंती नरेन मोदी की तारीफ करना महगा पड़ गया। मोदी की तारीफ के बाद बस्पा प्रमुख मायावती ने रामबाई को पार्टी से निलंबित कर दिया है। वहीं पूरु मंती बीजेपी नेता नरोता मिस्ट्रा ने रामबाई के निलंबन को गलत बताया है। वहीं इस घटना करम के बाद रामबाई ने इस मसले पर मायावती से माफी मांग ली है। बीजेपी की तेश्टरार विदायक रामबाई ने सीए का समर्थन करते हुए कहा था कि मैं परधान मंती नरेन मोदी पहलात पटेल और मिस्ट्रा को धन्यवाद देती हूँ जो उन्होंने ये नर्णे लिया। ये नर्णे तो बहुत पहले ही हो जाना चाहिए था और उन्होंने नागरिक्ता संशुदन विदायक पास किया में और मेरा परिवार उनका समर्थन करता है। इसके बाद B.S.P. प्रमुक मायवती ने ट्विट कर लिखा है कि बस्पा अनुशासत पार्टी है वह इसे तोड़ने पर पार्टी के सांसाद और विदायक आदी के विरुद तुनत कारवाई की जाती है। इसी करम में मद्द परदेश की पत्थरिया से बस्पा विधायक रमाबाई परियार द्वारा नागरिक्ता संशुदन कानून के समर्थन करने पर उन्हें पार्टी से निलम्बित कर दिया गया है। उन पर पार्टी के कारकरों में भाग लेने पर भी रोक लगा दी गई है। नरेंद मोदी जी को धन्वाद देती हूं, पहलाद पटेल जी को धन्वाद देती हूं, नमेश साजी को धन्वाद देती हूं, जो उन्होंने इतना अच्छा नरणाय लिया, और यह नरणाय तो बहुत पहले हो जाने चाहिए था, पर पहले कोई सक्छा में नहीं था समर्थन करते हैं। गौर्ट अलबय के पत्थरिय विदायक रामभाई इसके पहले भी सरकारी कर्मचारियों के साथ विवात को लेकर सुर्खियों में रह चुकी है। मद्द परदेश में बसपासे विदायक होने की वज़े से विक्तमला सरकार का समर्थन भी करती रही है। पहले भी पार्टी द्वारा उन्हें चेतावनी दी जा चुकी है। लेकिन पार्टी लाइन से लगातार हटकर चलने की वज़े से उनके खिलाफ ये कारवाई की गई है। रामबाई के निलम्बन पर पूर्मंत्री डॉक्टर नरुत्तम मिश्रा ने कहा कि रामबाई ने राष्ट हित की बात की है। रामबाई बेहन का मैं समर्थन करता हूँ उन्होंने राष्ट हित को पार्टी से उपर माना। उनके निलम्बन की कारवाई को मैं उश्यत नहीं मानता। रामबाई ने राष्ट हित की बात की सम्वेधान का समर्थन किया। सीसी एक कानून जो आज सम्वेधान का धर्जा प्राप्त कर्चपका है उसके समर्थन की अगर उसे सजा मिलती है तो मुझे ऐसी पार्टी पर तरस आता है। उसकी विचार धारा पर तरस आता है। मैं मानता हूं कि पार्टी से उपर देश होता है, राष्ट होता है। बहन मायावती जी ने उनके निलम्मन की जो कारवाई की है मैं उसे उचेत नहीं मानता। रामभाई बेहन का मैं समर्थन करता हूँ कि उन्होंने राष्ट हित को पार्टी से उपर माना। अपने दिलंबन के बाद रामभाई ने कहा कि उनकी पूरी रास्था पार्टी सुप्रीमो मायावती और बहुजन समाच पार्टी में हैं वो पार्टी से इतर हटके कुछ भी नहीं कर सकती हैं राम भाई ने कहा कि पहले भी उनसे कई बार कुछ गलतियां हुई है और हमेशा उन्हें बेहन माया वती ने माफ किया है और उनका कहना था कि बच्चों से कुछ गलती हो जाती है तो बड़े लोग माफ कर देते हैं मायवती को कहीं बुरा लगा है या ऐसा उनको लगता है कुछ गलत हुआ है तो राम भाई ने अपने कहे के लिए माफी मांगिए और अपने शब्दों को वापस लिया है सुनिए राम भाई का निलंबन के बाद क्या कहना है दिखे बहन जी ने जो मेडिया में देखा है और मेडिया ने मेरे टोर मरोर की जो छापा है और जो दिखाया है वो बैसा नहीं है मैं पाइटी की बिचारधारा मेरे नसनस में भरी है और मैं बहन जी के साथ आखरी सांस तक हूँ चाहे वो निकाले कुछ भी कहें मैं उनके समर्थन में थी और पाइटी की बिचारधारा के तो मैं अपने सब्दों को वापस बीदेju, अब देखिए मैं आपके माध्यम से एक बात बोले, क्या कोई बच्चे गल्ती कर देते तो माबाप बाहर तो नहीं निकालती, तो वो मेरे माबाप के समान है, और मैं गल्ती कर, कई बार मेन गल्ती की, उनने मुझे माफ किया है, यह मैंने यह नहीं बोला कि कोई इधर के लोगों के खिलाप के हिंदू या मुसलिम नहीं मैं तो पहले मानावतार इंसानियास से बड़ा कुछ नहीं मानती हूं तो मैंने सिर्फ आतंकवादियों के पृति यह बात रखी थी और ऐसा कुछ नहीं है कि जो भूपाल मेयर आलो अलोख शर्मा के खिलाप नाडे बाजी शूरू कर दी यूबकों ने आलोख शर्मा मुर्दाबाद के नारे लगाए जिसके बाद महा पृर के समर्तकों ने नारे लघाने वाले युपकों की जमकर पिटाई कर दी इस दोरान बीज बचाओ कर नहाए पुलिस को भी चोटे महापा और आलोक शर्मा के लिए रखे गए अविननन समारो में जमकर लादबूसे चले जिसके बाद अविननन समारो जंग का मैदान बन गया दरसल समारो के दोरान कुछ उपद्रवी युपकों ने आलोक शर्मा मुर्दाबाद के नारे लगाना शुरू कर दिये जिससे ना के बीच जहागिरवाद ठाने के टी आई वीरें सिंग चोहान भी घायर हो गए साथी पुलिस कर्मियों ने उन्हें हालत खराब होता देख नजदी की अस्पताल में बढ़ती कराया इस दौरान कुछ दिर के लिए कारकरम में अफ़ता तफरी फैल गई और बड़ी संख्य बता जा रहा है कि कॉंग्रेस के एक पार्शद ने इन उपद्रवियों को भीजा था मुझे जानकारी नहीं है चुकि सब मीडिया की उपश्चिती में यहां पे था जो भी घटना हुई है मैं समझता हूँ धुरभागे पून घटना है और पिछले दिनों इन लोगों ने चांदबड में मेरे लिए एक योजनाबत तरीके से अर्थी भी निकाली थी और उस समय भी मैंने उनको बिलाया था और चर्चा भी की थी और मैंने यही कहा था कि हम जल्दी से जल्दी अब चुकि कोई समस्या सामने आती है तो प्रिशाशनी क्रिक्रिया में थोड़ा टाइम लगता है हमने सबीनियर को पहुँचाया और हमने इस्टीमेट भी बनव कॉंग्रेस महा सचीव प्रियंका वाडरा से उत्तर प्रदेश पुलिस के दुर व्योहार का मामला तूर पकड़ता जा रहा है सहकायता मंती डॉक्टर गोविन सिंग ने कहा कि बीजेपी और संग की संस्कृती ताना शाही पूर रही है वो विपक्ष की आवाज को दवान पर चल रही है विपक्ष को हिंसा से दवाया जा रहा है प्रियंका जो पूरे उत्तर प्रदेश में अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़ रही है उनकी आवाज दवाने की कोशिस की जा रही है प्रधान मंतीर नेरिन मोदी की मन की बात पर गोविन सिंग ने कहा कि मोदी के मन की बात ये है कि वे देश में ताना साही लाना चाह रहे हैं। आधा हिंदुस्तान आग में जल रहा है। नियम कानून बदल कर संप्रदाइक तफैलाई जा रही है। भारती जनता पार्टी रारेसेस की संस्केति के उनके अरूप रोना जेकार किया है। भारती जनता पार्टी की सोच दवाव में आतंक जूटे केसमें पसा कर हिंसा के माद्दिम से लोगों के दवाने की उनकी नीती है। इस नीत की कांग्रेस पार्टी गोर नेदा करती है। हमारी नेता प्रियंका गांधी जी जो समूची उत्तर प्रदेश में अन्याय वचल्म के खराब राज रड़ रही है। उनके दवाने का प्रयास है। समूची कांग्रेस पार्टी इस बात से चिंतित है और इस का डटकर मुकाबला करेगी और भारती जनता पार्टी के इस प्रकार ताना से पूर्ण कारवाई का बरूद करेगी। फिर आल वक्त चला है छोटे से ब्रेक का ब्रेक के आप फिर हाजीर होंगे आप देखते रही दखलने वी। अब बात करते हैं मौसम की बर्फीली हवा से पूरा मध्यप्रदेश छिटूर रहा है प्रदेश के सभी संभागों में शीत लहर का असर रहा हिली स्टेशन पच्मड़ी में एक और टीकम गड़ में पार एक दसमलों पांच डिग्री पर आ गया उमरिया डिंडोरी में दो दमों में दो समलों पांच राय से नौगाओं बैतूल दतिया शेवपुर का लामें नियूंतम तापमान तीन डिग्री दर्च किया गया सागर शेडोल संभाग में कहीं कहीं पाला पढ़ने से सब्जी और चने की फसल को काफी नुक्सान हुआ है मंदा जिले के काना नेशनल पार्क में सुबह तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया पश्मणी में एक और टीकमगड में पारा एक दशनलो पाँच डिग्री सेल्सियस पर आ गया ओमरिया डिंडोरी में दो दमो में दो दशनलो पाँच रायसेन नौगाउं बैतूल दतिया शोपर कला में नियूतम तापमान तीन डिग्री दर्च किया गया मौसम विग्यान किंद के विग्यानी एसेनस आउने बताया कि उत्तर भारत कडाके की थंड की चपेट में है वर्तमान में औसा 14 किलोमीटर परती गंडे की रफतार से उत्तर भारत की तरफ से थंडी हवाएं परदेश में आ रही है जिसके कारण पूरा परदेश स्टिटूर रहा है मालवा निवार में शीतलेहर ने लोगों को बेहाल कर दिया है शाजापुर में आलू की फसलों के मुर्जाने की खबर है खेतों में बर्फ की परस ही नजर आ रही है वहीं चीलर नदी किनारे खड़ी कारों पर औसकी बूने बर्फ की तरह जम गई गौलिर में पारा 4.3 और भोपाल में 5.3 डिग्री से अलसियस रहा 36 गड़ के ज्यादातर हिस्से इस वक्त शीत लहर की चपेट में 15 जिलों में तेज शीत लहर चल रही है मैन पार्ट और चिल्फी में बर्फ की चादर बीछी नजर आई तेज ठंड में उसकी बूदे जमने से ऐसे हालात बन गए है 36 गड़ के 15 जिलों में तेज शीत लहर चल रही है अधिकांश हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान से 5 डिग्री नीशे चल रहा है ये इस सीजन की सबसे अधिक ठंड है देश के बाकी हिस्सों में पढ़ रही कड़ाके की ठंड के कारण यहाँ भी मौसम का मिजाज ऐसा ही बने रहने की संभावना जटाई गई है मौसम विग्यानियों की माने तो उत्तर से आरही सर्द हावा ने में पार्ट और चिल्फी की पहाड़ियों पर बर्फ की चादर बिशा दिये इसका असर मैदानी छेतरों के मौसम पर भी नजर आ रहा है रायपूर समित अधिकांश हिस्से शीत लहर की चपेट में है सबसे कम नियूंतन तापमान 3.8 डिगरी सेल्सियस अंबिकापूर में दर्ज किया गया चिल्फी घाटी में नियूंतन तापमान 3.0 डिगरी रिकॉर्ड हुआ मौसम विवाग ने परदेश के कोरिया, बल्डामपूर, सरगुर्जा, सुरजपूर, जशपूर, बिलासपूर, कवरधा, मुंगेली, कोरभा, रायगार, बेमेतरा, जांजगी, राजदन गाओं, बलोदा बाजार, महासमंज, जिलों में तेज शीत लहर की चितावनी दि में 3.8 डिग्री दर्च किया गया, मद्रप्रदेश में कड़ाके की ठंड के चलते जीला प्रशासन ने स्कूलों के टाइम में बदलाव करने के निदेश जारी किये हैं, लेकिन प्रशासन के निदेश के वावजूर, टीकमगड के कुछ स्कूलों में क्लास से सुबह 8 माज डिग्री रिकॉर्ड किया गया है, मद्रप्रदेश सरकाव परशासन ने स्कूलों का समय बदलने के निदेश जारी किये हैं, इसके बावजूद शेहर के दो स्कूलों सेंट मारिया और एंजल्स आवाइड स्कूल में सुबह 8 बजे से क्लासेश लगा जारी हैं, बता समधित अधिकारियों ने इन स्कूलों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया है, और नहीं कोई अधिकारी इन स्कूलों के खिलाफ कुछ बोलना चाहता है कलेक्टर हर्शिका सिंग और जिला पंचायत के सी-यो हर्शल पंचवटी को मुबाइल पर संपर्क किया गया तो उन्होंने फोन रिसीव करना भी उच्चित नहीं समझा, इन सब में कहीं न कहीं बड़े अधिकारियों की भी लापरवाई साफ नजर आती है, इसकूल में मनुझ गंगले ने बताया कि उनका स्कूल जानकरी के अभाव में साड़े आठ बजे से रग रहा है, तो आज हम बच्चों को बता नहीं पाए हैं, तो आज हम बच्चों को बताएंगे और कल का टाइम नौ बजे इनका हो जाएगा, सेंट मारिया किट्स इंग्लिस मिलियम स्कूल जाएंगे हैं, आज मैं बच्चों को सूचना नहीं मिली है, ताइमिंग के बारे में, आज मैं बच्चों को सूचना दूँगा, कल से बच्चे नौ बजे आएंगे, अपना है तन से एट बिजली विवाग के सहाय केंत्री को रिश्वत लेते भोपाल लोकायुक्त की टीम ने गिरफतार किया है सहाय केंत्री ठेकेदार से बिल पास करने की एवज में रिश्वत की मांग कर रहा था विदिशा में विद्युत वित्रन कंपनी के एवज में रिश्वत मांगी थी बता जा रहा है कि शर्मा द्वारा ठेकेदार से पांच जार रुपए की रिश्वत की मांगी गई थी जिसके बाद भौपाल लोका युक्त की टीम ने दबिश देकर शर्मा को रंगे हाथो गरफतार किया एई शर्मा के खिलाफ लोका युक्त पुलिस ने जाज़ शुरू कर दी है संत हिदाराम नगर में महिला एवं बाल विकास विखाक की कि शौरी बालिका युजना के तहत 11-14 साल की बालिकाओं को सारवजनिक संस्थानों का ब्रहमर करायागया इस योजना का उद्देश बालिकाओं को सारवजनिक की योजना की कारिप्रद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् तक पहुंचाना है साथ ही साजनिक कारियों के बारे में जाग रुकता पैदा करना है ताकि किशुरियों को भविश में समय आने पर इन सीवाओं का उप्योग करने में कोई समस्या पैदा ना हो इस ब्रहमन के तहत किशुरियों को पुलिस थाना रेलवे स्टेशन बेरागर अस्पताल एवं बैंक का ब्रहमन करवाया गया इस दोरान पर यूजना दिकारी प्रियंका दीवान वाड़ चार की पाश्यद भारती महेश खटवानी सहित आंगनवारी की कारकरता मौजूद रही यूजना के तहत लगबग सौ बालिकाओं को जगए जगए ब्रहमन करवाया गया ब्रहमन के दोरान उप्रोग संस्थाओं के पदादेकारी दोरा कार प्रणाली की विस्तर जानकारी बालिकाओं को दी गई सिंगरोली में स्वच्छता के लिए मीडिया कारशाला का आयोजन किया गया कलेक्टर ने पत्रकारों और नगर निगम के करमेचारियों के साथ स्वच्छता के लिए शपत ली के विए चौदरी ने कहा कि पत्रकार साथी भी सुच्चता की इस महीम में शामिल हो और कंदे से कंदा मिलाकर इस महीम में युगदान दे नगर निगम द्वारा सुच्चता रेकिंग 2020 के लिए जो महीम चलाई जा रही है उसके सार्थ तक परिणाम मिलते दिख रहे हैं महीम में शहर में आम नागरिक सरकारी कर्मचारी शासकी अशासकी विद्यालों के परबंदक साथ दे रहे हैं कलेक्टर ने पत्रकारों नगर निगम के कर्मचारियों के साथ सुच्चता की शपत ली कारकर में नगर निगम कमिश्चता शिवेन सिंग ने कहा कि शहर में जहां स्वच्छता सर्वेक्षन 2020 में भाग लेने वाला है स्वच्छता सर्वेक्षन 2020 में भाग लेने वाला है स्वच्छता सर्वेक्षन 2020 जनवरी एक तारिक से लेके मारे 20 तारी के बीच में होने वाला है इन सब में सभी शहर के नागरिकों से सबसे अपील है कि इसमें मना अपन स्थान है जहां पर सफाई गाव शकता है उसमें आप उसका फोटो खिंच के मने अपलोड कर सकते हैं नगर निगम उसमें लगातार देख रहे हैं हम अस्वस्त करना चाहते हैं कि 24 गंटों गंदर उसका रिजॉल करके सफाई करके साफ किया गया जगा का फोटो वापस और उ साथ चाहते हैं तो यह फिडबैक देंगे तो माले जे उस प्रकार की आपकी साभागिता से फिडबैक से नगाने का माले उस मैचे से काम करके स्वत्ता सर्वेक्षर में आगे काम कर पाएगे इस बुलेट में फिलाल इतना ही आप देखते रहे हैं दखल न्यूस दखल गाउ से शेहरों तर व्यापार से उद्योगों तर राज़्टीती से उटनीती तर दखन न्यूस आपके हद तर आप देख रहे हैं दखल लिए